Hello class eight, subject Hindi, lesson two, मित्रता था, उसका जो है दूसरा भाग है। इसमें आपका क्वेश्चन आंसर है। देखिए क्वेश्चन आंसर क्या है आपका, मौखिक प्रश्न है, एक मित्र का चुनाव करने में किन किन मुश्किलों का सामना करना पड़ता है। अब देखिए उत्तर लिखिए आप इसका, हेल मेल, परिणत, विश्वास पात्र, त्रुटि, पवित्रता, मर्यादा आदि मुश्किलों का सामना करना पड़ता है। दूसरा देखिए, संगत से क्या अभिप्राय है, ये कितने प्रकार की होती है। संगत से आशय जिन व्यक्तियों के बीच हम रहते हैं, अच्छी बुरी आदतों एवं बातों को ही संगत कहते हैं। ये दो प्रकार की होती है, बुरी संगत, दूसरा अच्छी संगत। तीसरा आपका है, किस उम्र में अधिक से अधिक मित्र बनाने की इच्छा बलवती होती है। छात्रावस्था में मित्रता की धुन सवार रहती है। चौथा है, आप कितने मित्रों में मित्रों से किस प्रकार की आशा रखना पसंद करेंगे, पाठ के आधार पर बताइए। मित्र एक ही होना चाहिए, परंतु वही मित्र एक अच्छा एवं संगठित होना चाहिए, गुणों से भरपूर मित्र होना चाहिए। पांचवा, आप सच्चा मित्र किसको मानते हैं? जो मित्र सुख दुख दोनों में हमेशा साथ रहता है वही सच्चा मित्र है। छठवां है, क्या कारण है कि भिन्न प्रकृति और स्वभाव के लोगों में भी मित्रता बनी रहती है? भिन्न प्रकृति और स्वभाव के लोगों में भी मित्रता बनी रहती है, क्योंकि ये यदि दो व्यक्ति अलग-अलग स्वभाव के हैं और उनके विचार आपस में मिलते जुलते हैं तो वह मित्र बन सकते हैं। ये आपका मौखिक प्रश्न पूरा हुआ। अब देखिए आपका लिखित है, जीवन की सफलता किस बात पर निर्भर करती है और कैसे, विस्तार से समझाइए। जीवन की सफलता मित्रता पर निर्भर निर्भर करती है। यदि हमें कोई मित्र गुणों से परिपूर्ण मिल जाए तो हम भी उन्नति के रास्ते पर चल पड़ेंगे। एक सच्चे मित्र की विशेषताएं पाठ के आधार पर बताइए। इसका आंसर है विश्वास, उत्साहित, अनुरक्त, उद्गा उद्गार, स्वच्छंद प्रवृत्ति, पथ प्रदर्शक, सहानुभूति, सद्वृत्ति आदि। ये सब जो हैं एक सच्चे मित्र के विशेषताएं हैं। कुसंग का ज्वर कैसा होता है और उसका किसी व्यक्ति के चरित्र पर क्या प्रभाव पड़ता है? कुसंग का ज्वर भयानक होता है और इसका बुरा प्रभाव पड़ता है। चौथा है, हमें कैसे लोगों के साथ, कैसे लोगों को अपना साथी बनाना चाहिए? बार बार गलती करने वाला नीति में चतुर नहीं होना होना चाहिए।
हमें कैसे लोगों को अपना साथी नहीं बनाना चाहिए? बार बार गलती करने वाला नीति में चतुर नहीं होने चाहिए। पांचवा, हृदय को उज्जवल और निष्कलंक कलंक रखने का सबसे अच्छा क्या उपाय है? पाठ के आधार पर बताइए। बुरी संगत से दूर रहने वाला हृदय को उज्जवल और निष्कलंक रखने का सबसे अच्छा उपाय है। अब देखिए, गा है, आशय स्पष्ट कीजिए। मित्र के चुनाव की उपयुक्तता पर उसके जीवन की सफलता निर्भर होती है। इसका आशय मित्र के चुनाव पर ही मानव जीवन की सफलता निश्चित है। जब हम कुमार्ग पर पैर रखेंगे तब वे हमें सचेत करेंगे। इसका आशय है जब हम गलत राह पर चलेंगे तो हमें सूचित करेंगे। विश्वासपात्र मित्र जीवन की औषधि है। सच्चा मित्र विश्वासपात्र जीवन औषधि के रूप में कार्य करता है। चौथा है, कुसंग का ज्वर सबसे भयानक होता है। इसका आशय है कुसंगति का ज्वर सबसे खतरनाक होता है क्योंकि इससे व्यक्ति की उन्नति के स्थान पर अवनति होती है।